तो आज हम जानने वाले हैं इस वीडियो के अंदर google pay को कैसे यूज़ करते हैं, google pay के ऊपर रजिस्टर कैसे करते हैं, उसके अलावा google pay से किसी को अगर पैसे भेजने हैं तो कैसे भेजते हैं, google pay से बैंक अकाउंट में पैसे भेजने हैं तो वो कैसे भेजते हैं, सारी जानकारी दूंगा ए टू जेड। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, प्ले स्टोर के ऊपर जाना है और यहाँ पर जो है google pay को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद इसको ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर डालना है। जो भी मोबाइल नंबर आपका होगा वो यहाँ पर शो कर जाएगा। इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक यहाँ पर फिल हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको आपकी जीमेल आईडी दिख जाएगी और आपका मोबाइल नंबर दोनों दिखेंगे। अगर सही है तो आपको नीचे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू करना है। अब यहाँ पर जो आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई किया जा रहा है, वेरीफाई हो चुका है। वेरीफाई होने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर किसी को भी पैसे भेजने से पहले आपको अपना बैंक अकाउंट लिंक करना पड़ेगा। उसके लिए यहाँ पर देखेंगे ऐड बैंक अकाउंट दिख रहा है, इस पर हमें क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको बहुत सारी बैंक दिख जाएंगी। आपको अपनी बैंक सेलेक्ट करनी है, जो भी बैंक हो, और यहाँ पर जो है कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर जो आपको परमिशन मांगी जाएगी आपसे, ये अलाउ कर देनी है। अब यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर शो कर जाएगा। ये मोबाइल नंबर किस सिम पर है आपको सिलेक्ट करना है, दो नंबर पे है या फिर एक नंबर पे है। तो यहाँ पर मेरे केस में जो है ये सिम जो है एक नंबर पर है, तो मैं यहाँ पर एक नंबर कर देता हूँ और यहाँ पर जो है कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इतना करेंगे फिर से आपको जो है अलाउ करना पड़ेगा, कुछ परमिशंस मांग रहा है एसएमएस वगैरह सेंड करने की। अब ये वेरीफाई हो रहा है, मोबाइल नंबर जो है वो वेरीफाई किया जा रहा है। यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लग सकता है, इसमें आपको वेट करना पड़ेगा। अब यहाँ पर आपको पिन जनरेट करने के लिए आपको अपने डेबिट कार्ड के लास्ट के छः नंबर डालने पड़ेंगे। यहाँ पर जो भी है आपको यहाँ पर डाल देना है और यहाँ पर जो आपको नीचे एक्सपायरी डेट भी डालनी है और आपको यहाँ पर जो है कंटिन्यू एरो बना हुआ है, इस पर जो है आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर एक बैंक की तरफ से ओटीपी आएगा और वो ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। अब यहाँ पर जो आपको ओके करना है। अब यहाँ पर आपको जो है अपना फोर डिजिट का यूपीआई पिन बनाना है। कई बैंकों में यहाँ पर जो है सिक्स डिजिट का यूपीआई पिन होता है और कई बैंकों में जो है फोर डिजिट का पिन होता है। तो चलिए फटाफट यहाँ पर हम पिन बना लेते हैं। एक बार पिन डालने के बाद यहाँ पर राइट टिक करना है एंड दोबारा से कंफर्म पिन, यहाँ पर फिर से आपको सेम पिन डालना है जो भी आपने डाला था पहले, वही पिन डाल करके आपको फिर से यहाँ पर जो है कंटिन्यू राइट टिक कर देना है। अब यहाँ पर जो है आपका यूपीआई पिन जो है वो रजिस्टर हो चुका है। अब आप किसी को भी जो है google pay कर सकते हैं या फिर जो है आप उसके डायरेक्ट बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने मिल जाएंगे। स्कैन एनी क्यूआर कोड, इससे करेंगे तो आपको जो यहाँ पर कुछ परमिशन देनी पड़ेगी फर्स्ट टाइम। उसके बाद जो है आप जब भी इसको ऑन करेंगे आपको क्यूआर कोड स्कैन करने के लिए बोलेगा, क्यूआर कोड स्कैन करेंगे और पिन डालेंगे, पेमेंट हो जाएगा जो भी आपको पेमेंट करना है। एक और यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा है पे टू कॉन्टैक्ट्स, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सारे कॉन्टैक्ट्स दिख जाएंगे। अगर आप यहाँ पर सिंक कॉन्टैक्ट्स करेंगे तो यहाँ पर आपके सारे कॉन्टैक्ट दिखेंगे।
आप उनमें से किसी को भी पेमेंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं अगर वो यूज़ करता है google pay तो। अगला ऑप्शन है पे फ़ोन नंबर, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आप google pay का किसी का भी जो है नंबर यहाँ पर डाल करके उसको पेमेंट कर सकते हैं। अगला ऑप्शन है बैंक ट्रांसफ़र, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको अकाउंट नंबर डालना पड़ेगा, re enter account number and IFSC code, और यहाँ पर जो है नाम क्या है कंफर्म करेंगे, उसके बाद जो है आप पेमेंट कर पाएंगे। उसके बाद इसी तरीके से यहाँ पर देखने को मिल जाता है पे यूपीआई आईडी। अगर किसी की यूपीआई आईडी है तो यहाँ पर यूपीआई आईडी के ऊपर डालेंगे, यहाँ पर यूपीआई आईडी आपको डालनी है, वेरीफाई करनी है एंड पेमेंट कर देना है। फिर है सेल्फ ट्रांसफ़र, इससे जो है आप अपने दूसरे किसी google pay अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके अलावा बिल पे है, अगर आपको बिल पे करना है कोई भी, यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल रिचार्ज है या फिर इलेक्ट्रिसिटी बिल है, डीटीएच का है, या फिर आपका Google Pay gas cylinder booking, broadband, landline, postpaid mobile bill, कोई भी बिल यहाँ से आज जो है आप पे कर सकते हैं। उसके अलावा है मोबाइल रिचार्ज, मोबाइल रिचार्ज पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो है आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है जो भी है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे एंड प्लान सेलेक्ट करेंगे एंड यूपीआई पिन रिचार्ज हो जाएगा। छोटा सा ट्रांजेक्शन करके आपको दिखा देता हूँ पे फ़ोन नंबर, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो है google pay से google pay ही ट्रांसफ़र करते हैं। तो यहाँ पर जो है क्या होता है, आपको जिस बंदे को ट्रांसफ़र करना है उसका google pay नंबर जो यहाँ पर डालना पड़ेगा। चलिए मैं डाल लेता हूँ फटाफट। मोबाइल नंबर डालेंगे तो यहाँ पर जो है ऊपर आपको नाम शो कर जाएगा, उस पर आपको जो है क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको पेमेंट करने के लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर जो है पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर जो है आपको अमाउंट डालना है, क्या अमाउंट डालना है, जो भी आप अमाउंट डालना चाहते हैं वो अमाउंट डाल लीजिए। मैं यहाँ पर जो है दस रुपये ट्रांसफ़र करके दिखाता हूँ आपको। उसके बाद यहाँ पर जो है आप ऐड कर सकते हैं कि भैया ये कौन सा पेमेंट आप कर रहे हैं, किस लिए पेमेंट कर रहे हैं। तो मैं कुछ भी कर देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ पे एंड यहाँ पर जो है राइट वाले टिक के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर जो आपको नीचे आपका बैंक अकाउंट दिख जाएगा, इस बैंक अकाउंट से आप पे कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो है पे पर क्लिक करना है। जैसे पे पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो फर्स्ट टाइम आपसे जो है ये लोकेशन ऑन करने के लिए बोलेगा, आपको यस कंटिन्यू कर देना है। परमिशन जैसे मैंने दी है यहाँ पर, उसी तरीके से आपको सारी अप्लाई कर देनी है। अब यहाँ पर देखेंगे तो पिन डालने के लिए बोला जा रहा है। अब मुझे पिन डालना है। अमाउंट ऊपर चेक कर लेंगे एक बार कि कितना अमाउंट है और किसको मैं ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं नाम शो कर रहा है एंड अमाउंट जो है वो दस रुपये है। तो मैं दस रुपये ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ, तो राइट अब मैं पिन डाल दूँगा अपना जो भी पिन है। पिन डालने के बाद आपको जो है राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अभी ये पेमेंट हो रहा है, ये देखिए पेमेंट हमारा डन हो चुका है। और यहाँ पर आप जितने लोगों को पेमेंट करेंगे वो सारे यहाँ पर जो है सेव हो जाएंगे। तो आप अगर दोबारा पेमेंट करना चाहते हैं तो उस पर क्लिक करके सिंपली आप जो इसको पेमेंट कर सकते हैं। सो I hope आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो कर देना लाइक एंड चैनल को करना सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के अंदर, तब तक be safe and be healthy.